कैसे मनाने वाली है दिपिका इस साल दिवाली? क्या घरवालों के साथ होंगी इस साल? क्या इस बार ग्रैन तरीके से नहीं कर रही है दिवाली सेलिब्रेट? आईए जानते हैं दिपिका के दिवाली प्लांस के बारे में दिवाली हर किसी के लिए बहुत खास होता है फैमिली और फ्रेंस के साथ इसे धूम धाम से मनाया जाता है फैंस ऐसे में ये जानने के लिए एकसाइटेट रहते है कि आखिर उनके फेवरेट स्टार्स दिवाली कैसे सेलबरेट कर रहे है ऐसे में हाली में मिस मालनी को दिये इंटर्व्यू में दिपिका ने की बाद अपने दिवाली प्लैंस को लेकर उन्होंने बताया कि वो इस साल दिवाली कैसे सलेबरेट करने वाली है दिपिका ने इस बारे में बात करते वे कहां इमानदारी से कहू तो हम परियावरन और हमारे आसपास के लोगों के प्रती समवेदन शीलिताक को ध्यान में रखते हुए चीजों को काफी लो रखने जा रहे है ये विबिन्न तरीकों से कई लोगों के लिए एक कठन वर्ष रहा है तो इस बार हमारा इरादा है कि हम घर पर ही रहे एक साधारन पूजा करेंगे और परिवार के साथ समय बिताएंगे आम तोर पर यही हम किसी भी तरह से करते है वहीं दिवाली के पुरानी यादों को भी दिपिका ने ताजा किया और कहां दिवाली की मेरी यादे परिवार और दोस्तों के साथ क्वालिटी टाइम बिताने को लेकर है वास्तव में मैं इस वर्ष के लिए भी यही उमीद कर रही हूँ जब आप स्कूल में होते हैं तो आप इस तथ्या की प्रतिक्षा करते हैं कि आपके पास कुछ दिन का अवकाश होगा साथ ही आपके कामकाजी माता पिता को भी काम पर नहीं जाना पड़ेगा इसलिए चीजे हमेशा बेहत सरल थी फिर भी वो यादे हमेशा बहुत खास होगी यानि कि इस साल दिपिक और रनवीर अपने परिवार वालों के साथ एक लोगी दिवाली मनाने वाले है आपका क्या कहना है इस बारे में आपकी राय हमें कॉमेंस में बताए आपका कहना है अबर आपका का था बाले हमें आपका कैसे बोल्यूदानाओनाओ फेस्बक, इंस्टराम और यूटूब